A very good evening everyone. I really hope you're all doing great, you're all staying absolutely, absolutely safe as well. तो आज की जो क्लास है ये बहुत स्पेशल क्लास है क्योंकि इसमें आपने बहुत ज़्यादा एक पॉपुलरली चीज़ को मांगा, एक चीज़ को डिमांड किया और वो फाइनली मैं आप सबके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूँ। वो क्या है? वो है हमारे जुलाई के करंट अफेयर्स। तो जो जुलाई के करंट अफेयर्स है उनके ऊपर हम लोग यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। And I am sure you are all very much excited for that particular thing. आप सब उसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, ऐसा मैं उम्मीद रखता हूँ। फाइन, सबसे पहले of course happy Gandhi Jayanti to all of you. Gandhi Gandhi Jayanti का एक पावन अवसर है। इस उपलक्ष्य पे मैं आपको BYJU'S Exam Prep की पूरी टीम की तरफ से गांधी जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। Bapu and his teaching will always help you fight even the toughest battle calmly. मुश्किल से मुश्किल लड़ाई भी अगर होगी ना तो उसको बहुत ठंडे दिमाग से अगर आप टैकल करना चाहते हो तो बापू की जो स्ट्रैटेजी है, गांधी जी की जो स्ट्रैटेजी है, वो आपको बहुत ज़्यादा काम देने वाली है। इतना तो आपको शायद पता ही होगा। Anyways, before I move ahead, जितने भी लोग जुड़ चुके हैं make sure you share the session. इस सेशन को शेयर ज़रूर कर दीजिए अपने सभी मित्रों के साथ, so that they are also in a position to understand the relevance of this. बिल्कुल मैं उसी के ऊपर आ रहा था कि आज सिर्फ बापूजी की गांधी जयंती नहीं है बल्कि श्री लाल बहादुर शास्त्री जी की भी जयंती है। तो बिल्कुल दोनों को शत शत नमन हम सबकी तरफ से। और इसी एक पॉजिटिव नोट पे आगे बढ़ेंगे कि भाई हम भी उनका जो जो उन्होंने इतना अच्छा एक करेक्टर बनाया, जो अच्छी पर्सनैलिटी बनाई, अगर हम लोग थोड़ा भी उसका कुछ अचीव कर पाए तो हमारे लिए शायद ये बहुत बड़ी अचीवमेंट हो सकती है, ऐसा मैं मानता हूँ। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम मैं आगे बढ़ना चाहूँगा। बिफोर वी मूव अहेड मैं आपको सिर्फ एक ही चीज़ बताना चाहूँगा that at BYJU'S Exam Prep you get a proper program, particular जो सब्सक्रिप्शन है हमारी Online Classroom Program जिसको हम लोग बोलते हैं, वो आप यहाँ पे ले सकते हैं। और आप कहीं ना कहीं किसी भी ड्यूरेशन का Online Classroom Program लें, वो आपके ऊपर है, and you can actually take full advantage of this. Alright, चलिए, I am glad that finally कहीं ना कहीं जून तक का तो करंट अफेयर किया ही था, तो अब आगे का जो जुलाई का करंट अफेयर वो आपके सामने लेकर मैं हाजिर हो चुका हूं। Thank you so very much for all the love and support you give always.
Now before I move ahead, make sure you share the session with all your friends. अपने सभी मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर कर दीजिए ताकि उनको इसका पूरा बेनिफिट मिल पाए। पहले एक बहुत इंटरेस्टिंग जो पीस ऑफ करंट अफेयर्स है हमारे सामने, वो है यूनेस्को से related historic urban landscape project for Gwalior और ओरछा उन्होंने लॉन्च किया। मध्य प्रदेश में ही है ग्वालियर ओरछा, इसके बारे में आपको शायद एक आइडिया होगा। Now you got to understand, Gwalior Orchha के बारे में मैंने आपको एक और भी क्लास जब ली थी करंट अफेयर्स की, तो उसमें भी इसके बारे में चर्चा की थी और आज मैं फिर से इसी के बारे में चर्चा कर रहा हूं, so that you are in a position to understand in a better way. आप उसको बेहतर तरीके से जान पाए, बेहतर तरीके से समझ पाए, यही मेरी एक इच्छा रहेगी यहाँ पे। Is it fine? So all the points which are there in your mind, make sure आप उसको प्रॉपर तरीके से क्लियर कर लें अपने माइंड में, उसको प्रॉपर तरीके से रख लें, क्योंकि इन्हीं पॉइंट्स के सहारे से कहीं ना कहीं आप अपनी क्लैरिटी बना पाएंगे। फाइन। आपको शायद पता होगा 2011 में स्टार्ट हुआ था हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट, और इससे हम लोग क्या कर रहे हैं, बहुत सारे लैंडस्केप को चूज करें यूनेस्को के थ्रू इसके अंदर लेकर आ रहे हैं। Next one goes on screen. आपको शायद पता होगा धोलावीरा जो कि हड़प्पा की सिटी है गुजरात में, और रुद्रेश्वरा रमप्पा टेम्पल तेलंगाना का, they are now part of world heritage sites list. तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है उनका ये एक पार्ट बन चुके हैं। आपको शायद पता होगा धोलावीरा के बारे में, this is Dholavira I am talking about. यहाँ पे, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, this is what, this is Dholavira. Everyone can you see that, this is what, this is Dholavira. तो यहाँ पे देखिए पूरी स्क्रीन जो है उसमें मैंने अपना साइज छोटा इसलिए किया है ताकि पूरी स्क्रीन इसके डेडिकेटेड की जा सके, क्योंकि it's a massive massive screen and कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है that you have to utilize this particular thing for your learning. Anyways, तो ये धोलावीरा आपको समझ आ गया है। रमप्पा टेम्पल की हम लोग बात करते हैं जब भी, whenever we talk about Ramappa temple, you have to understand a very basic thing over here. वो क्या है? रमप्पा टेम्पल जो कि एक बहुत फेमस टेम्पल है, ये कब बनवाया गया है? थर्टीन्थ सेंचुरी की हम लोग जब बात करते हैं वहां पे बनाया गया है। रमप्पा टेम्पल इसको क्यों बोला जाता है? इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसके जो स्कल्पचर था, जो बनाने वाला था वो कौन था? रमप्पा। फाइन। तो ककातिया किंगडम जो था उसके टाइम का ये टेम्पल है। इसके बारे में काफ़ी लोगों ने बोला है, जैसे मार्को पोलो की भी अगर हम लोग बात करते हैं उसने काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें इसके बारे में लिखी हैं। I think you are able to understand this one. आगे हम लोग बढ़ते हैं तो हम लोग जानते हैं एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ के बारे में, Maharashtra is the first state to issue educational documents using blockchain technology.
आप याद रखिएगा कहीं ना कहीं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी अपने आप एक बहुत सिक्योर टेक्नोलॉजी मानी गई है, बहुत ही बेहतरीन टेक्नोलॉजी मानी गई है, और उसका यूज़ कौन कर रहा है अब? महाराष्ट्र, मतलब इंडिया भी कर रहा है। तो आप याद रखिएगा एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स में पहले सिंगापुर, माल्टा, बहरीन तो यूज़ करते थे, छोटी छोटी कंट्रीज करती थी, बट इंडिया इतनी बड़ी कंट्री पहली है जो यूज़ कर रही है। और इसका फ़ायदा सिर्फ यही है कि इसमें हैकिंग, चीटिंग वगैरह ना के बराबर होती है, इसलिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा सिक्योर मानी जाती है। I am sure you are aware of that everyone. तो मेरा मानना सिर्फ इतना है कि भाई जो भी चीज़ें मैं बताऊं आपको, try to understand them nicely, proper तरीके से उनको अंडरस्टैंड करते रहिए, and trust me you are going to get a lot of benefit out of it. ठीक है जी। नेक्स्ट वन, आपको शायद पता होगा Gujarat high court became the first high court to start live streaming of the court proceeding. तो लाइव स्ट्रीमिंग की बात आती है, उसकी जो कोर्ट प्रोसीडिंग की बात आती है उसको करना इतना आसान नहीं है, लेकिन इन्होंने वो सारे हर्डल्स को पार किया और उसको स्टार्ट किया। एन वी रमन्ना साहब जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो गए भी थे उसको करवाने के लिए। Next one, common high court of UT of Jammu and Kashmir and UT of Ladakh का नाम थोड़ा सिंप्लीफाई किया गया और क्या नाम रखा गया? उसका नाम रखा गया high court of Jammu and Kashmir and Ladakh. तो ये बहुत सिंपल सी चीज है, but exactly this can be there in the question. एक क्वेश्चन के अंदर साफ साफ ये चीज पूछी जा सकती है, इसीलिए इस तरह से हम लोग इस चीज को देखते हैं। I can see a lot of you haven't shared the session yet. Make sure share it and like it everyone, so that maximum of the people are able to take its benefit. सबको इसका बेनिफिट मिले। और मैं एक चीज बता दूं, इसी सेशन के ऊपर बेस्ड एक क्विज होगा at 8 PM on BYJU'S Exam Prep की ऐप। तो BYJU'S Exam Prep की जो ऐप है उसके ऊपर क्विज होगा इससे रिलेटेड, तो उसके लिए आप तैयार रहिएगा एवरीवन। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। One the railway station has been renamed as Banaras. आपको शायद पता होगा, हम लोग कई बार बात करते हैं कि ये जो स्टेशन है बड़ा फेमस स्टेशन है, इसको बनारस का नाम दिया गया है। एक्चुअली है तो वाराणसी में ही लोकेटेड, लेकिन पहले इसको बनारस का नाम नहीं दिया गया था। Now this station has been renamed. तो अगर आप उस एरिया में रहते हो तो आपको इस स्टेशन के बारे में पता होगा, अगर आप नहीं रहते हो तो अब आपको पता चल गया। इनफैक्ट इसी के साथ एक न्यूज़ एसोसिएट थी कि जुलाई की बात है, ये Current Affairs जो हम लोग कर रहे हैं जुलाई 2021 का, श्रीमान Narendra Modi inaugurated international cooperation and convention centre known as Rudraksh in Varanasi. आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना बड़ा ये सेंटर है, it's a massive massive centre. तो ये कहाँ पे हमें देखने को मिलता है? ये हमें देखने को मिलता है वाराणसी में। क्लियर? अभी जस्ट हमने स्टार्ट ही किया है and I am really hopeful कि आपको ये सारी पॉइंट्स समझ जरूर आ रहे होंगे। Everyone is able to understand these points. हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, समझ आ रहा है इतना? चलिए, आपने कभी ग्रेन एटीएम का नाम सुना है? Anyone who has heard about the grain ATM और नॉट? देखिए नॉर्मल एटीएम क्या होते हैं? नॉर्मल एटीएम होते हैं हमें पैसे देते हैं। ग्रेन एटीएम से आप निकालोगे ग्रेन्स। तो मैं बताना चाहूंगा हरियाणा गवर्नमेंट ने रिसेंटली सेटअप किया पहला एटीएम मशीन जिसको बोलते हैं अन्नपूर्ति। ये फूड ग्रेन्स देगी, जैसे वीट, राइस, मिलेट देगी, जो यूएन के एक प्रोग्राम है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, उसके तहत इसको लगाया गया है। आप देख सकते हैं एक महिला को, यहाँ पे एक महिला है, वो क्या कर रही है, अन्नपूर्ति मशीन से कुछ ग्रेन्स निकाल रही हैं। Clear? Now that's a very interesting thing which you can see on your screens everyone. Now the purpose is what? The purpose is to make the distribution of the grains at the government run ration shop easy and hassle free. Each machine can dispense, you know, about 70 kg of grain within 5 to 7 minutes. ये बहुत फास्ट है और यहाँ पे याद रखिएगा बायोमेट्रिक सिस्टम, टच स्क्रीन सब कुछ है, तो यहाँ पे डुप्लीकेसी का भी कोई चांस नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप बोल दोगे कि मुझे ग्रेन दे दो, जो आपके हक के ग्रेन्स नहीं है वो आपको नहीं मिल सकते। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इस तरह की जो भी मशीन्स वगैरह हम लोग देखते हैं ना, उनका फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ यही रहता है कि हम लोग किस प्रकार से इन चीज़ों को जाने, किस प्रकार से हम चीज़ों को समझें। I hope that's fine. चलिए बेटे, वो जो रुद्राक्ष सेंटर है ना, वो कन्वेंशन सेंटर है, जैसे बड़ी बड़ी इंटरनेशनल मीटिंग्स होंगी तो उसी के रिलेटेड है वो। It is basically about that only. हाँ जी, हाँ जी, इज दैट फाइन? तो आई डोंट थिंक कि ये जितने भी पॉइंट्स हैं ये ज़्यादा मुश्किल हैं, मतलब they are very very basic points and I think you are all able to understand these points nicely. चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। Now PM FME scheme under Atmanirbhar Bharat Abhiyan, ये बहुत एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। पहली बात तो ये स्कीम है क्या? Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprises. Now the scheme has been launch under Atmanirbhar Bharat Abhiyan and कहीं ना कहीं इसका एक साल पूरा हुआ है, तो ये बहुत बड़ी बात है। इसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, लेकिन एक कंपोनेंट जो आपको पता होना चाहिए, that is one district one product. ये बहुत इंटरेस्टिंग है। Now ministry of food processing approved one district one product for 707 districts of various states. आप याद रखिएगा स्टेट्स और यूटीज में लाके इतने प्रोडक्ट्स। फॉर एग्जांपल आपको पता होगा एक काला नमक राइस की हम लोग बात करते हैं, तो वो भी इसी का पार्ट है। तो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं उनको अलग अलग प्रोडक्ट्स जो है वो दिखाने का मौका मिलेगा। आपके डिस्ट्रिक्ट्स का अगर कोई अच्छा प्रोडक्ट है तो आप उसको दुनिया के लेवल पर जाके दिखा सकते हो। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, that we have to have this clear cut understanding about these points and I don't think it's a very difficult one जो आप समझ ना पाए। ये काफ़ी ज़्यादा आसान चीज़ें हैं जितनी भी मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं।
निपुण भारत प्रोग्राम की कई बार बात आती है। Nipun, national initiative for proficiency in reading and understanding numeracy. आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, वही ऐसे प्रोग्राम लेकर आती है। तो आपको बस इतना याद रखना है, Nipun Bharat ensure that every child in the country attain foundation literacy by the end of grade 3। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप जब थर्ड स्टैंडर्ड तक पढ़ गए तो आप क्या कर लोगे, आप उतने लिटरेसी अपने अंदर रखोगे जिससे कि आप एटलीस्ट अपना नाम लिख सको, अपना पढ़ सको थोड़ा बहुत। हालांकि मैं जानता हूँ बहुत बड़ी बात है, थर्ड स्टैंडर्ड के कई बार बच्चे एबीसीडी भी अच्छे से शायद नहीं जानते हैं, कई बार ऐसा होता है। तो ये बहुत ही बड़ी चीज़ है जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। नाउ इसको जो लॉन्च किया गया है, it is under what? It is under Samagra Shiksha. Samagra Shiksha के अंडर हमने क्या किया, इसको लॉन्च किया है। That is the first thing. And I think कि 3 से 9 साल के अगर बच्चे इसमें कवर होंगे तो it is surely going to be of immense immense benefit. Getting the point? So आपको इस तरह से चीजों को आपस में लिंक करके देखना है and I am sure you will be able to understand properly. Next जो है पीस ऑफ करंट अफेयर, मुझे लगता है कि आज का शायद सबसे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर भी कहा जा सकता है। That is a new ministry which has been formed. क्या आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं कौन सी मिनिस्ट्री की मैं बात करने वाला हूं? I am going to talk about this one, that is the ministry of cooperation. It was in a lot of news. Ministry of cooperation एक सेपरेट मिनिस्ट्री बनाई गई है। कितने लोग जानते हैं कोऑपरेटिव्स के बारे में, नाइंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में जो 2011 में हुई थी कोऑपरेटिव्स। तो देखिए जो कोऑपरेटिव्स है वो अपने आप एक बहुत बड़ी मूवमेंट इंडिया में बन चुकी है। जो किसान है उनको बहुत ज्यादा मदद मिल रही है, सारी जो चीजें हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। So you have to understand this particular point that ministry of cooperatives का काम यही है कि कैसे कोऑपरेटिव्स को प्रमोट करे, कोऑपरेटिव्स को काफी एनहांस करे इंडिया में, जो कि शायद अभी नहीं हो पा रहा। क्लियर? तो आपको यही बात याद रखनी है, proper administrative legal policy framework होगा कोऑपरेटिव मूवमेंट का कंट्री में, और इसी तरीके से हम लोग उन चीजों को प्रॉपरली प्रॉपरली ग्रो कर पाएंगे, ऐसा मुझे लगता है। तो I am sure, uh, you all have understood this by now कि ये कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है and we have to take it very much seriously. कहीं ना कहीं सारी चीजों को बहुत ज्यादा सीरियसली हमें लेने की जरूरत है एवरीवन। तो देखो बात फिर से वहीं पे आके रुकती है कि देखिए जो कोऑपरेटिव मूवमेंट है वो तभी ग्रो करेगी जब गवर्नमेंट अपनी तरफ से कुछ करेंगे। अगर गवर्नमेंट अपनी तरफ से कुछ नहीं करेगी तो कोऑपरेटिव मूवमेंट भी वहां पे इतना अच्छे तरीके से ग्रो शायद ना हो पाए। एनीवेज, मत्स्य सेतु आपने सुना होगा फॉर फिश फार्मर्स। नाउ सबसे बात आती है मत्स्य होता क्या, मत्स्य मतलब मछली। तो मत्स्य सेतु किसके लिए होगी? मछली के जो भी मछली पालन करते हैं, जो भी फार्मर्स इसके अंदर लगे हुए हैं, उन्हीं के लिए है ये Matsya Setu. I think you you know this. Now ministry of fisheries animal husbandry dairying has launched this online course mobile app Matsya Setu. अब इसको प्रॉपरली लॉन्च किया गया है एंड I am sure आप लोग ये समझ सकते हैं कि कितना ये इंपॉर्टेंट है।
नाउ जो भी लेटेस्ट फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर की टेक्नोलॉजी है वो किसानों तक पहुंचाई जाएंगे। मुझे आज भी याद है, बहुत पहले हम लोग क्या देखते थे, फ़ोन का बहुत यूज़ किया जाता था, लेकिन आज की डेट में हम लोग क्या करें, फ़ोन से भी ज़्यादा इन चीज़ों का यूज़ कर रहे हैं। Why we are using all these things? Because हमें ये बात पता है कि जितनी एक ऐप की रीच हो सकती है ऑडियो वीडियो के थ्रू, उतनी शायद एक फ़ोन कॉल की रीच नहीं हो सकती। तो आपको ये जो पॉइंट है ये बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से पता होना चाहिए मत्स्य सेतु ऐप के बारे में कि किस प्रकार से हम लोग हेल्प कर रहे हैं बहुत सारे लोगों की जो इन चीज़ों में लगे हुए हैं। समझ आ रहा है इतना? चलिए बहुत बढ़िया। Now the next one is a very important piece of news and I am sure you will be able to understand it nicely. Government has formalized registration process of vintage motor vehicle. पता होगा आपको, जैसे मिनिस्टर रोड ट्रांसपोर्ट जो है, यहाँ पे जो भी हेरिटेज व्हीकल्स हैं, जो भी पुराने व्हीकल्स हैं, उनके लिए ये खास तौर पे चीज़ देखी जा रही है। तो आपको एक चीज़ तो पता होगी कि यहाँ पे जो भी मतलब पुराने साल, जैसे पचास साल से भी पुराने व्हीकल्स हैं ये, या कोई भी इंपोर्टेड व्हीकल कुछ भी है, आपको ये पता होना चाहिए दैट उनके लिए स्पेशल जो रूल्स हैं उनको ड्राफ्ट किया गया है। पर आपको यहाँ पे बस इतना पता होना चाहिए विंटेज व्हीकल क्या है, जो पचास साल से भी पुराने हैं, मतलब कई लोग शौक के लिए रखते हैं, तो वो जो है ये बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ। क्लियर हो गया इतना? Now the point is, I don't know आपको पता है कि नहीं, recently this particular thing was in lot of news कि हम लोग कभी भी बात करते हैं ओबीसीज की, सब कैटेगराइजेशन की हम लोग बात करते हैं। अब वो पावर किसको दी गई? वो पावर दी गई स्टेट्स को। Now you just have to understand कि centre has approved extension of the term for the commission, ये इसको एक्सटेंशन मिली थी। और ये कौन सा कमीशन है, बस इतना आपको पता होना चाहिए, रोहिणी कमीशन, श्रीमती जस्टिस जी रोहिणी के अंडर बना था, रिटायर्ड जज है दिल्ली हाई कोर्ट की। क्वेश्चन क्या आएगा आपको? क्वेश्चन आपको यही आएगा कि भाई ओबीसी से रिलेटेड में से कौन सा कमीशन है, तो it is G Rohini commission. और इसी के ऊपर बेस्ड अगर आप मतलब इससे कनेक्ट करके देखते हो तो आपको पता चलेगा क्या वन जीरो फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में भी है। तो I think you can very much connect that. Now the state have got power for that particular thing. हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ठीक है Avinash, thank you so much बेटे, क्लियर हो गया इतना। तो ये रोहिणी कमीशन हम लोग इससे क्या करेंगे, कनेक्ट कर देंगे। I think that would be suffice. मैं यहाँ ज़्यादा आपके लिए ऐसे वर्कलोड बढ़ाना नहीं चाहता हूँ। वाई? बिकॉज अल्टीमेटली हम लोग उतना ही करेंगे जितना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। Now there is no point of doing something जो आपको शायद एग्जाम के अंदर आएगा ही नहीं, वो पढ़ने का क्या फ़ायदा। तो हम लोग वही चीज़ पढ़ते हैं जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आगे हम लोग बात करते हैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हेरिटेज की। Whenever I talk about the Indian Institute of Heritage, आपको बस एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज पता होनी चाहिए, that is where exactly is it located. Now The moment that is clear, आपके आधे से ज्यादा काम हो जाता है, that is Noida. Fine. So it will be world class university that will focus on the conservation of rich heritage, specially tangible heritage. पता है ना टेंजिबल इंटेंजिबल? टेंजिबल मतलब जिसको आप छू सकते हो, फील कर सकते हो, इंटेंजिबल मतलब जिसको छू और फील नहीं सकते। For example dance, music, that is intangible, और जो हमारा ताजमहल है that is tangible. So tangible heritage को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वही चीज़ यहाँ पे बच्चों को सिखाई जाएगी, स्टूडेंट्स को सिखाई जाएगी। I think you are able to understand now very well. Clear है बेटे? तो हमें मतलब जितने भी पॉइंट्स हैं अगर प्रॉपर तरीके से पता चल जाए तो I think they are surely going to be of immense benefit for all of us. आगे हम लोग बढ़ते हैं एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ की तरफ। I don't know आपको पता है कि नहीं, artificial intelligence powered grievance management application की हम लोग जब बात करते हैं वो डिफेंस मिनिस्टर साहब ने लॉन्च की। तो याद रखिएगा यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज कर रहे हैं ग्रीवेंस रिड्रेसल में। ग्रीवेंस रिड्रेसल मतलब किसी की भी शिकायतें जो है उसको टैकल करना। नाउ इस चीज से मैं लिंक करना चाहता हूँ एक छोटी सी चीज को, that is सुपास। ये कई बार मैंने पहले भी आपको बताया, मैं फिर से बताना चाहूंगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल जो है सुप्रीम कोर्ट यूज कर रहा है, that is सुपास। तो सुपास जो है वो बेटर कोर्ट की जो एफिशिएंसी उसको एनहांस करने के लिए यूज किया जा रहा है। I think that is very good step. Court क्या कर रहा है, उसको बहुत बेहतरीन तरीके से यूज कर रहा है, बहुत आगे लेकर जा रहा है। I think that is something which we all need to understand. Alright, so मतलब छोटी छोटी चीजें हैं which I am sure you all know. It is just that कि जब भी कोई करंट अफेयर में चीज आती है तो हमारे लिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, and you are all very much aware of it. Is that fine? चलिए बहुत बढ़िया। नाउ द पॉइंट इज, आपको शायद पता होगा इसके बारे में, Kisan Sarathi, it's a digital platform launch by ministry of agriculture और मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, तो इसमें आएगी ही। आईसीएआर के फाउंडेशन डे के ऊपर हमने इसको लॉन्च किया। क्या है ये किसान सारथी? नाउ फिर से वही बात है कि किसानों की हम लोग क्या कर रहे हैं, मदद कर रहे हैं। Now why exactly are we helping our farmers? Because the moment we help our farmers through the technology, the produce is going to increase. उनकी जो इनकम है उसके ऊपर भी काफ़ी एक पुश मिलेगा, उनको काफ़ी बूस्ट मिलेगा इनकम में। And I think this is something which is need of the hour. ये बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। अगर हम लोग ये चीज़ नहीं करते हैं अभी, then it would probably be too late in that particular direction. तो हमें ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, and I think we are all moving in a very nice direction in that sense. चलिए क्लियर हो गया इतना। नाउ द पॉइंट इज, हम लोग एक बात करते हैं school innovation ambassador training programme, ये सियात पता है आपको। So Union Education Minister and Tribal Affairs Minister, they launched this particular thing. Now Minister of Tribal Affairs has launched an Adi Parikshan portal also.
So you have to understand कि ये प्रोग्राम है क्या। It's a very interesting program जहाँ पे स्कूल टीचर्स जो है उनको काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बताया जाएगा, काफ़ी सारी छोटी छोटी चीज़ें होंगी जिनके बारे में उनको जानकारी दी जाएगी और उससे क्या होगा, उनका एम्पावरमेंट होगी। The moment they are very much empowered तो they are actually going to deliver it all to the children. ये एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो आपको बस ये याद रखना है कि अलग अलग चीज़ों में, अलग अलग डोमेन्स में उनको जानकारी दी जा रही है, चाहे वो डिज़ाइन हो, एंटरप्रेन्योरशिप, बच्चे को बिजनेस के बारे में सिखाना है, everything. Because what do we want? We want कि बच्चा जो है वो स्टार्टिंग से ही कहीं ना कहीं एक छोटी सी चीज़ सीखे कि किस तरीके से सेल्फ सफिशिएंट बनना है, आत्मनिर्भर बनना है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम लोग ये स्टार्टिंग से स्टूडेंट्स के दिमाग में नहीं डालेंगे then probably it will be too late. जिसने अभी तक इस सेशन को शेयर या लाइक नहीं किया है, make sure you like and share the session so that everybody out there is able to take the advantage of this session. Clear? क्योंकि मुझे हमेशा ये लगता है कि देखिए ये जितने भी सेशंस हम लोग कर रहे हैं, it should reach to the maximum of the people, तभी जाके एक प्रॉपर बेनिफिट उनको मिल पाएगा। बिल्कुल क्लियर हो गया इतना। Next one, the India story. Now it's a booklet on Indian initiative shaping energy transition. आपको पता होगा हम लोग जब भी बात करते हैं ये पर्टिकुलर इंडिया स्टोरी की, it was launched on citizen centric energy transition की जब हम बात करते हैं। देखिए जो भी एनर्जी ट्रांजिशन की बात आती है, एनर्जी ट्रांजिशन की बात आपको बस इतना पता होना चाहिए कि वो क्या है। Whenever we talk about the energy transition, you got to understand one very basic thing, and that is we are moving from the coal based energy to the more environment friendly energy. और उसको करने के लिए it's not a very easy task. हमारे हमारे पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज चाहिए हर एक सेंस में, और the moment we are having those resources will be able to do the successful transition. तो आपको ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो पता होनी ज़रूरी है, एंड जब तक हम लोग वो नहीं करते शायद तब तक उस चीज़ को हमें समझना होगा क्यों नहीं हम कर पा रहे हैं। Everything is very much important in that particular way. चलिए, आपको शायद पता होगा एससीओ है, Shanghai Cooperation Organisation defence minister meeting 2021 Tajikistan. ये सो तजिकिस्तान में दुशांबे की जब हम बात करते हैं, वहां पे हमने इस मीटिंग को होते हुए देखा, ये एक बहुत बड़ी मीटिंग मानी जाती है क्योंकि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में इंडिया भी है, चाइना में, पाकिस्तान में, सेंट्रल एशियन कंट्रीज है, तुर्कमेनिस्तान नहीं है, बाकी सारी कंट्रीज है। सो ये एक बहुत हाई प्रायोरिटी रहती है इंडिया के लिए भी। It's a very very high priority for India also to attend all these meetings, and इसीलिए हमने श्रीमान राजनाथ सिंह जी को भी देखा इसमें शिरकत करते हुए। ऑलराइट, तो मुझे ऐसा लगता है कि भाई ये छोटे छोटे जो पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ, you are not only able to understand them, बल्कि आप इसको काफ़ी ज़्यादा प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट भी करेंगे। अपनी ओवरऑल जो भी preparation आप कर रहे हैं उसके अंदर आप इसको प्रॉपर तरीके से समझ पाएंगे, जान पाएंगे। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। US, Afghanistan, Pakistan, Uzbekistan is going to form Quad group. ना ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है।
कि पहले दुनिया में कितने क्वाड थे, एक क्वाड था, अब ये दूसरा जो क्वाड आ रहा है, आपको बस ये पता होना ज़रूरी है कि इसकी क्या रेलेवेंस होगी। रेलेवेंस इसकी बहुत हैवी होने वाली है, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं इंडिया क्या है, अगर आप इंडिया को देखो तो इंडिया तो इसका पार्ट नहीं है ना, because India is not a part of this, so इसके थोड़े बहुत थोड़े बहुत रेप्लिकेशंस हो सकते हैं इंडिया के लिए हो, लेकिन आपको बस इतना ध्यान में रखना है that this particular thing has been in a lot of news. समझ आया कि नहीं आया? तो हम लोग क्या देख रहे हैं, एक नया क्वाड ग्रुपिंग एक तरह से देख रहे हैं। सो यूएस तो दोनों क्वाड्स में ही है, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यूएस वाला भी जो क्वाड है उसमें है यूएस। तो आपको एक चीज़ यहाँ पे ध्यान में रखनी है कि किन किन कंट्रीज का क्वाड बन रहा है। उज्बेकिस्तान एक बहुत अहम कंट्री बन के उभर रही है, Pakistan is there, then we are seeing Afghanistan is there and US is there. So Tashkent इसकी कैपिटल है उज्बेकिस्तान की, but we don't have India in this particular Quad. Getting the point? So Quad 2.0 जैसे कि हम लोग बोलते हैं, एक नया क्वाड ग्रुपिंग जो है ये आ रही है यहाँ पे। तो देखिए है तो इनका मेन है पीस एंड स्टेबिलिटी का, but still we have to be very much smart इन चीज़ों को समझने में। But we are glad that China is not a part of this grouping, नहीं तो इंडिया काफ़ी ज़्यादा एप्रीहेंसिव हो जाता है इस चीज़ को लेकर। आगे बढ़ते हैं, China has been declared malaria free by WHO। ये बहुत बड़ी बात है, इतना बड़ा एफर्ट हुआ और उसके बाद चाइना मलेरिया फ्री हुआ है। तो जितने भी मच्छर थे चाइना ने मार दिए हैं। China is very happy on this particular thing. Actually में honestly speaking it's a big achievement. Why? क्योंकि देखो कभी भी हम लोग अगर इस पर्टिकुलर पॉइंट को देखते हैं तो आपको एक चीज़ तो समझनी होगी कि मलेरिया एक ऐसी बीमारी है जिसने बहुत लोगों की जान ली है इनिशियल ईयर्स में। So what are we suppose to do? We are suppose to make sure fumigation हो टाइम टू टाइम, लोगों को अवेयरनेस फैलाएं कि पानी इकट्ठा ना हो जहाँ पे जो मच्छर है वो पनपते हैं। All these things which China has also done, we can actually do, and I'm sure we will be reaping all the benefits out of it. तो इसी तरह की जो चीज़ें हैं वो हमें समझनी भी होंगी, इसी तरह की जो चीज़ें हैं वो हमें जाननी होगी, and I am sure you are all very much smart enough to understand it properly. चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। In July one thing was in lot of news, that is Marine Aids to Navigation Bill 2021. Fine. Now जब भी हम लोग बात करते हैं पार्लियामेंट ने ये Marine Aids to Navigation Bill, it aims to replace 90 old Light House Act of 1927। इतना पुराना जो एक एक्ट है उसको हम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, रिप्लेस करने की कोशिश कर रहे हैं। Now the best part is कि भाई ऐसी क्या जरूरत पड़ी हमें इसको लाने की, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। Now that is something which actually is very very important. Now I am sure ये चीज ऐसी है जिसके बारे में काफी लोग नहीं जानते, but at the same time I would like to make sure that you know about this thing. Why? Because कहीं ना कहीं उससे आपको बहुत ज़्यादा एक इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव मिलेगा इस चीज़ को समझने के प्रति जो मैं आपको बताने वाला हूँ। ध्यान दीजिएगा, it incorporates the global best practices, जो भी डेवलपमेंट हुई है यहाँ पे, जैसे लाइट हाउस वगैरह बनाने की बात आती है, प्रॉपर लाइट हाउस बनाए जाएंगे यहाँ पे। इनफैक्ट 1926-27 के अंदर तो सिर्फ 32 लाइट हाउस थे इंडिया में, और वो भी पूरा कराची वगैरह मिला के।
तो आपको बस ये याद रखना है कि हम लोग इस बिल को जो लाए हैं वो लाइट हाउस से रिलेटेड है कि किस तरह से लाइट हाउसेज हो ताकि जो भी शिप आते हैं उनको काफ़ी हेल्प मिले यहाँ पे एंटर करने में। बस ये चीज़ है यहाँ पे जो आपको समझनी है। This is something which you are suppose to understand properly. Is that clear? So I know it may sound a bit funny to you but this is true. और ये जो बिल है वो इसी के रिलेशन में है। I am sure आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। आगे बढ़े, Smile scheme, it was in lot of news. ये किसकी स्कीम है? Ministry of social justice empowerment. Smile scheme, support for marginalised individual for livelihood and enterprise. तो आपको पहले तो ये बात समझनी है कि स्माइल स्कीम बेसिकली है क्या। अब देखिए, बहुत सारे लोग हैं जो बेगर्स होते हैं, जो भिखारी होते हैं, उनको यहाँ पे हेल्प करने की बात है, उनको रिहेबिलिटेट करने की बात है। I think ये बहुत ही welcome step है, क्योंकि आप कहीं पे भी जाते हैं आपको भिखारी देखने को मिलते हैं। देखिए, अब उनकी भी गलती नहीं है, they haven't got anything with them. So the problem is कि उनको रिहेबिलिटेट करना, उनको कैसे स्किल देनी है, ये बहुत बड़ी बात है। 2011 के सेंसस तो ये बात बताता है कि इंडिया में we have got 4 lakh beggars, but I would say कि हो सकता है इसमें बहुत ज़्यादा हो, हो सकता है सेंसस ने काफ़ी लोगों को ना गिना हो, there is a high possibility of that. So ये बात हमेशा आप याद रखिएगा। So what exactly are we suppose to, we are exactly suppose to give them education और सम स्किल, ताकि वो अपनी जो ज़िंदगी है उसका गुजर बसर कर सकें। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। So we actually have to be very smart enough यहाँ पे इन सभी चीज़ों को समझने में, कैसे हम लोग इन चीज़ों को देखते हैं, उस डायरेक्शन में हमें काफ़ी ज़्यादा स्मार्टली इसको हैंडल करना होगा। Next one, India's first green hydrogen plant is going to be there at Mathura refinery. Mathura refinery में हम लोग जब भी बात करते हैं, एक ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट जो है वो बना है। अब देखिए, यहाँ पे आपको एक बात तो पता ही है, अगर हम फ्यूचर के फ्यूल की बात करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी तो है ही है, बट उसके साथ साथ एक ग्रीन हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट किया जा रहा है पूरी दुनिया में। एंड I personally think कि it's a very good thing because hydrogen जो है एबंडेंस में होगी और वो बहुत ज़्यादा क्लीन फ्यूल है। इनफैक्ट इलेक्ट्रिसिटी को भी आप प्रोड्यूस जब करते हो तो काफ़ी सारे रेपरकशंस होते हैं, इसमें कोई भी रेपरकशन नहीं, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। This is something which actually is very very important and we have to actually acknowledge this point. Clear? चलिए आगे बढ़े हम लोग। नाउ जब भी हम लोग बात कर रहे हैं इसकी, it's a clean fuel, you know that. अच्छा, India has emerged as fifth largest forex reserve holders in the world. ये बहुत बड़ी बात है, 608 billion dollars. Now just imagine, हमसे ऊपर जापान, चाइना, रशिया और स्विट्जरलैंड ही बचे हैं। तो पहली बात तो यह है, it's a very big pat on our backs. जब भी हम लोग फॉरेक्स रिजर्व्स की बात करते हैं तो India is doing a doing a brilliant job actually.
अक्रॉस द ग्लोब अगर आप देखते हो ना ये चीज़, India is doing a brilliant job. In fact अभी अगर रिसेंट फिगर्स हम लोग देखते हैं सितंबर के, ये तो मैं आपको जुलाई का करंट अफेयर्स करवा रहा हूँ, लेकिन अगर मैं आपको रिसेंट फिगर्स बताऊं तो आप हैरान रह जाओगे दैट टॉप के ऊपर, मतलब टॉप फोर में आ गया इंडिया, रशिया को भी हमने पीछे छोड़ दिया। आई डोंट नो आपको पता है कि नहीं पता है। So we are now we have beaten Russia. Forex मतलब होता है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स होते हैं ना, उसकी हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, ये लेटेस्ट डेटा है, हालांकि मैं जुलाई का करंट अफेयर पढ़ा रहा हूं आपको। टॉप पे क्या China, then Japan, Switzerland, India and Russia. So you would be amazed to know this thing कि अब हम लोग टॉप फोर पोजीशन पे चले गए हैं। ये देखिएगा, फाइन। तो और यहाँ पे 608 था, अब 638 बिलियन डॉलर्स हमारे पास पड़े फॉरेक्स रिजर्व में। It's a big forex reserve of India. Russia को भी हमने बीट कर दिया है। सो स्विट्जरलैंड के तो चलो बहुत ज़्यादा है ही है। I am sure you would be amazed to see this. तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको यहाँ पे समझना है। हाँ जी, क्लियर हो गया इतना? तो इसमें गोल्ड भी मिला रहा हूँ मैं, जो भी फॉरेन करेंसीज वो मिला रहा हूँ, मेनली वही होती हैं। And of course we will be having all the other things like transposition भी होगी हमारी, बट uh, अल्टीमेटली ये बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बता रहा हूँ। बिल्कुल। सो, कई बार ये क्वेश्चन कई बच्चे मुझसे पूछते हैं, तो मैं उनके लिए मैं स्पेशली आपको बता दूँ। देखिए फॉरेक्स रिजर्व में बेसिकली क्या है, यू विल हैव uh, जैसे फॉरेन करेंसी, गोल्ड है, रिजर्व ट्रांसपोजिशन, आईएमएफ है, स्पेशल ड्राइंग राइट्स है, ये सभी चीज़ें मिला के हमारे फॉरेक्स रिजर्व बनते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है हमारी, we have got forex reserves. See it's a bilingual session, absolutely bilingual session है ये, but I will make sure that मैं इंग्लिश ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करूँ, बट अल्टीमेटली ये सभी के लिए है, तो I use Hindi and English both. It's written in English only, I try to explain it in Hindi, so I think ये दोनों के दोनों जो पर्पस है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाते हैं। बेटा क्लियर हो गया इतना? Now Bhalia wheat was in a lot of news, Bhalia wheat, and I am sure आपने कभी ना कभी इसके बारे में सुना जरूर होगा, भालिया वीट के बारे में। देखिए जब भी हम लोग बात करते हैं भालिया वीट की, इट्स अ जीआई टैग वाली वीट, ये फ्रॉम गुजरात इट इज। तो अभी आपको पता होगा कीनिया, श्रीलंका को दिया गया, श्रीलंका में काफ़ी शॉर्टेज भी हुई है। पीडीएफ आपको मिल जाएगा आकाश जी के बूस्टर पे, Telegram चैनल पे आपको मिल जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट। तो make sure you all share the session with all your friends so that they are able to take advantage of it. ध्यान दीजिएगा, ये जो जीआई टैग है इसका, इसमें हाई प्रोटीन है, बहुत ही शानदार इसका टेस्ट भी है। इसको ग्रो किया जाता है गुजरात में। सो भालिया वीट जो है बेसिकली आपको कहाँ पे इसकी ग्रोथ देखने को मिलेगी, it is grown in Gujarat only. So आपको इतना पता होना चाहिए, recently Bhalia wheat was in lot of news, it belongs to which of the following you know area. So this is something you have to answer. So मेरा मतलब अल्टीमेटली एम इस चीज़ को लेकर सिर्फ और सिर्फ इतना है that I just want this thing कि भाई किसी को कोई दिक्कत ना हो, everybody should be in a position to understand things in the best way possible. सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से आपको समझ आनी ज़रूरी है। समझ आ गया इतना?
चलिए बहुत बढ़िया। अब आगे जब हम बढ़ते हैं, it's a very interesting one, जो आगे हम लोग बढ़ के देख रहे हैं वो क्या है उसको ध्यान से देखिएगा। देखिए रात को 8 बजे भी जो क्विज होगा उसमें you are going to gain a lot of things. रात को 8 पी एम पे जो क्विज होगा BYJU'S Exam Prep के ऐप पे, you will be learning a lot of things वहां पर भी। तो ऐसा नहीं है कि वहां पे आप कुछ नहीं सीखने वाले, डोंट वरी। अभी के लिए मैं इतना ही आपको बताना चाहूंगा that try to take advantage of everything which you are getting. जो भी आपको मिल रहा है उसकी पूरी पूरी एडवांटेज लेने की कोशिश करिए। आगे it at Idwar, it's e filing portal for income tax appellate tribunal. देखिए आपको पता होगा कोई भी नोटिस आता है, कुछ भी होता है तो आप क्या करते हैं, आप उसको अपील डालते हैं, उसके खिलाफ अपील डालते हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक ऐसा पोर्टल है जहां पे आपके लिए अपील डालनी काफ़ी आसान हो चुकी है, अपील डालनी काफ़ी ईजी हो चुकी है, ये मैं आपको बता सकता हूँ। तो ये याद रखिएगा, जो भी लोग यहाँ पे अपील डाल रहे हैं उनके लिए काफ़ी ईजी है, काफ़ी यूज़र फ्रेंडली एक्सपीरियंस है एक, जो काफ़ी लोगों को हेल्प मिलेगी। हाँ जी चिन्मय बताइए क्या डाउट है? सो, बिल्कुल चिन्मय, देखिए वो अलग बात है 1991 की, अभी ये एक नया भारत है, वो एक पुराना भारत आप कह सकते हैं आज के मुकाबले। तो आज हमारे फॉरेक्स रिजर्व बहुत ज़्यादा है उस कंपैरिजन में, तो उससे तो हम लोग कंपेयर कर भी नहीं सकते। फाइन बेटे, क्विज अगर नहीं मिलता तो मैं आपको हमेशा Telegram चैनल पे लिंक भेजता हूँ, वहां पे उसको फॉलो कर लिया करो। फाइन, चलिए तो आपको एक चीज़ पता होगी, हम लोग कई बार मिलिट्री एक्सरसाइजेस की बात करते हैं, जैसे इंदिरा है, फाइन, तो जुलाई में बहुत न्यूज़ में था कि भाई इंदिरा होगी, इंदिरा होगी। Anyways now the most important thing is आपको एक आइडिया होना चाहिए बाकी एक्सरसाइजेस के बारे में भी। जैसे हम लोग बात करते हैं संप्रीति बांग्लादेश के साथ करते हैं, चाइना हैंड इन हैंड है, फ्रांस के साथ शक्ति करते हैं, गरुड़ शक्ति है, कजाकिस्तान के दोस्त है, किर्गिस्तान खंजर है, मालदीव इक्वेरियन है। तो अलग अलग एक्सरसाइजेज हैं। इनफैक्ट अभी सौमित्र सर ने भी एक सेशन लिया था आपका इसके ऊपर, मैं भी आपको एक सेशन करवा दूंगा इसके ऊपर, ऐसी बात नहीं है, जैसे नेपाल सूर्य किरण है, मैत्री शक्ति, मैत्री, ये सारे। तो you can have a look various military exercises जो कि हमारी होती हैं। तो इस सेशन का मतलब ये नहीं कि हम लोग Current Affairs करें, नहीं, I actually want a very basic thing that you should be having a clear cut understanding of a lot of ideas जो कि यहाँ पे फ्लोट अराउंड कर रहे हैं, ये हमारे लिए ज़रूरी है। हाँ जी, समझ आया कि नहीं आया? So I am sure you are able to do that easily. वही मैं मतलब यहाँ पे करने की कोशिश कर रहा हूँ। चलो आगे बढ़े, next one, exercise Cutlass Express 2021। अब आपको पता होगा इंडियन नेवल शिप तलवार की जब हम बात करते हैं, ईस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका की जब बात होती है, देखिए ईस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका एक बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव कोस्ट इसलिए मानी जाती है क्योंकि वहाँ पे भी आपको Somalia, we got a lot of pirates as well. तो उन पायरेट्स से बचना, उन पायरेट्स को न्यूट्रलाइज करना और वहाँ पे मैरीटाइम सेफ्टी को इंश्योर करना is not a easy job. तो इसलिए इस तरह की एक्सरसाइजेस होती रहती है। तो आपको इसको इसी डायरेक्शन में देखना है, how exactly do we see this particular thing.
समझ आ गया इतना? सो आई थिंक ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ है, इतना मुश्किल ये नहीं है। जैसे हम लोग बात करते हैं शील्ड के बारे में, आप, आपने शायद सुना भी होगा, tri nation table top naval exercise, that is shield. Now whenever we talk about this, it is basically maritime search and rescue exercise, exercise shield between Sri Lanka Navy, Maldives Navy, Indian Navy. इसके बारे में आपने सुना होगा। अब देखिए इस तरह की जब भी कोई एक्सरसाइज होती है तो ऑफकोर्स इसमें इंडियन ओशन के अंदर हमारी भी जो डोमिनेंस वो इंप्रूव होती है। हम लोग इसमें काफ़ी सारी चीज़ों को नोट करते हैं। वो ये है कि भाई वहाँ पे चाइना की डोमिनेंस जो है वो तो है ही है, इसमें कोई शक नहीं है। कैसे हम लोग उसको कम कर सकते हैं, कैसे हम लोग चाइना को दिखा सकते हैं कि हम लोग यहाँ पे डोमिनेंट पावर हैं। All these things I think are very much important for you to keep in your mind. समझ आ गया इतना? आगे हम लोग बढ़ते हैं। Then we talk about DRDO's short span bridging system. ये तो जब भी हम लोग बात करते हैं, देखिए शॉर्ट स्पैन ब्रिजिंग सिस्टम का मतलब क्या, आपने आई एम श्योर इसको देखा जरूर होगा कभी ना कभी न्यूज़ में या फिर मूवीज में आजकल बहुत दिखाते हैं। फाइन, देखिए अब मैं कभी भी आपको बात करता हूँ ये शॉर्ट स्पैन ब्रिजिंग सिस्टम के बारे में या इस तरह की कोई भी चीज़ों के बारे में, तो आपको एक छोटी सी चीज़ पता चल जानी चाहिए कि ये ब्रिजिंग सिस्टम का काम क्या है। कहीं पे भी अगर मान लो आपको ऐसी नौबत आ गई कि आपको ब्रिज ले करना पड़ रहा है, तो ये इस प्रकार से ये ले करेगा कि आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी वहाँ पे नदी को क्रॉस करने में। छोटे मोटे आप व्हीकल्स अपने लेकर जा सकते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कुछ मिला के कुछ इस तरह से ये काम करता है। हाँ बोलो, कैन यू सी दैट? ये तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे एक प्रॉपर ब्रिजिंग सिस्टम है जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। इस तरह के ब्रिजिंग सिस्टम्स हमारी आर्म फोर्सेज यूज करती रहती है from time to time. Have a look at this. तो आप पूरी यहाँ पे मेरी बैक स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, this is the kind of the bridging system I am talking about. Alright, so देखिए यहाँ पे पूरी की पूरी नदी है, उसको क्रॉस करना कितना आसान हो जाता है हमारे लिए इस तरह के शॉर्ट स्पैन ब्रिजिंग सिस्टम को यूज करके। तो देखो DRDO has always made us proud, और वो आगे भी इस चीज़ के अंदर पीछे नहीं हटते, वो हमेशा मेक श्योर करते हैं कि किस तरीके से हम लोग प्रॉपर जो ब्रिजेस वगैरह ऐसे तैयार करें। टेम्परेरी होते हैं but at the same time they are very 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 important. I hope it's fine. चलिए, now recently you know it was in lot of news कि भाई आईएनएस विक्रांत का क्या हाल है, तो उनकी पूरी की पूरी जो डेवलपमेंट है उसको ट्रैक किया गया रक्षा मंत्री के द्वारा। तो मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहूँगा कि आईएनएस विक्रांत सब लोग एक्साइटेड हैं, फर्स्ट इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर जो है, जो कोचिन शिपयार्ड बना रही है, अब तो वैसे बन ही चुका है। It would be commissioned in 2022। वैसे तैयार है, पूरे ट्रायल्स चल रहे हैं, सब कुछ चल रहा है। तो मैं ये खुशखबरी आपको देना चाहता हूँ कि जुलाई में it was in a lot of news कि भाई विक्रांत की कहाँ पे प्रोग्रेस है। तो विक्रांत की यही प्रोग्रेस है हमारा कि फर्स्ट जो शिप है एयरक्राफ्ट कैरियर इस तरह का वो तैयार हो चुका है। बस अब हम लोग फाइनल फेज में हैं और एक बार वो सब कुछ कंप्लीट हो जाए 2022 के अंदर हम लोग क्या करेंगे, उसको इंडक्ट कर लेंगे, कमीशन कर लेंगे। एंड आई थिंक वो एक बहुत ज़्यादा एक बड़ी अचीवमेंट होगी हमारी। एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाना कोई छोटी मोटी बात नहीं होती, बहुत बड़ी बात होती है। एंड आई थिंक आपको भी ये बात पता होगी। ऑलराइट, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। New generation Agni P missile. तो अग्नि पी मतलब क्या होता है? अग्नि प्राइम मिसाइल, इसको सक्सेसफुली टेस्ट किया गया। आकाश एनजी, आकाश प्राइम, अग्नि प्राइम, ये सब चीज़ें अब नेक्स्ट जनरेशन चीज़ें हैं। हमने बहुत देर से देखिए आईजेएमपी प्रोग्राम किया, एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने भी उसके अंदर शिरकत की, धीरे धीरे हमने उसको ग्रो करवाया। But now the point is we have to move to the next stage. हमें अगली स्टेज पे अब जाने का एक समय आ चुका है and I think this is the time when we have to achieve that. तो आपको बस ये बात याद रखनी होगी कि ये जो भी मतलब पॉइंट्स हैं, जितने भी आइडियाज़ हैं, हम लोग अपने माइंड में रखें प्रॉपर तरीके से। And these are the points which are surely going to help us a lot. For example हम लोग बात करते हैं इस वेरिएंट की ही, it has been developed IJMP programme के अंदर ही। It's a canistered missile with a range of thousand to two thousand kilometres और काफ़ी ज़्यादा मैन्यूवरेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है इन मिसाइल्स की, मतलब आप इजीली इनको रख रखाव कर सकते हैं, कहीं पे भी लेकर जा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा एक इंटरेस्टिंग चीज़ है जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। चलिए आगे बढ़े। हम लोग कई बार बात करते हैं एक्सरसाइज सी ब्रीज के बारे में। Ukraine and United State launch joint naval exercise Sea Breeze. अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्यों है? क्योंकि यूक्रेन जो है, अगर आप यूक्रेन की बात करो तो Russia, Ukraine, now there is a tiff, वहां पे अगर आप इस तरह की कोई एक्सरसाइज कर रहे हो, वो भी यूएस आ रहा है, तो ये अपने आप एक बहुत बड़ा मैसेज देता है रशिया को। एंड आई थिंक ये आपको पता होना जरूरी है। Fine, when this message is given to the Russia, this point is made very clear by the US that we are also dominant power over here. तो ये मैं आपको बताना यहाँ पे चाहता हूँ। चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़े हम लोग। अब आपको मार्टियर जो शहीद तुकाराम ओंबले, उनके बारे में पता होगा। तो उनका नाम जो है वो एक तरह से अब अमर हो चुका है। उसका एक रीजन है, वो क्या है ना, न्यू स्पाइडर स्पीशीज है, it has been named after Tukaram Omble. कैसे? उसका नाम रखा है हमने ईसीएस तुकारामी, ईसीएस तुकारामी हमने नाम रखा। तो आपको बस याद रखना है कि तुकाराम ओंबले जो है उनके नाम के ऊपर हमने इसका नाम रख दिया। इतना आप याद रखिएगा, छब्बीस ग्यारह के अंदर इन्होंने शहीद हुए थे ये। And I think you have to understand this point, clear. तो जंपिंग स्पाइडर है ये, और जंपिंग स्पाइडर जो है उसका नाम हमने उनके नाम पे रखा है। तो आई थिंक ये जो पॉइंट है ये बहुत ज़्यादा सिंपल सा पॉइंट है and I think you can all understand it nicely. तो देखो जितना भी मतलब जो भी मैं पॉइंट्स आपको करवा रहा हूँ ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं and I think you can all understand them nicely. चलिए, पृथ्वी मिसाइल, हाँ जी हाँ जी हाँ जी बिल्कुल, पृथ्वी मिसाइल भी इसी का पार्ट है जी अमित। आगे हम लोग बढ़ते हैं, कांस फिल्म फेस्टिवल में आपको लेकर जाना चाहता हूँ। Cannes film festival 2021, 74 Cannes film festival हुआ फ्रांस में। अब यहाँ पे मेन विनर्स की हम लोग जैसे बात करते हैं, जैसे पाम डियो, फाइन।
या ग्रॉ प्री, ये तो आपको पहले तो ये चीज़ पता होनी ज़रूरी है कि जो भी मतलब जो भी मेन मेन मूवीज़ हैं या किस तरह से हम लोग उस चीज़ों को देखते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। So you got to understand all these points. जैसे बेस्ट डायरेक्टर की बात करते हैं, best actor, best actress, jury prize, screen play, ये सारे हमारे यहाँ पे देखने को मिलते हैं। Now there is a note that Mumbai based film maker है, आपको पता होगा Payal Kapadia, she won the L'Oreal d'Or, ये बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए इनको मिला। इनकी फिल्म है a night of knowing nothing, इसके ऊपर इनको मिला है। सो आई थिंक आपको ये बात पता होगी कि कांस फिल्म फेस्टिवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए जून के करंट अफेयर्स तो मैंने पहले ही करवा दिए थे बेटे आपको, जुलाई के करंट अफेयर्स अभी मैं करवा रहा हूँ। अभी हम लोग कौन सा करंट अफेयर कर रहे हैं? जुलाई का जो करंट अफेयर वो हम लोग कर रहे हैं, जून का तो आई थिंक हम लोग ऑलरेडी कर ही चुके हैं। गेटिंग द पॉइंट? सो वो तो कर ही चुके हैं, आप चेक करिएगा, आपको आराम से यहाँ पे मिल जाएगा। चलिए, आपने एक उड़िया पोइट का नाम सुना होगा, बहुत बड़े पोइट हैं हमारे doctor Rajendra K Panda. He has been chosen for 2020 Kuvempu award. पता है आपको, कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए इनको चुना गया है। Simply now the point is, हम लोग कई बार बात करते हैं जैसे कुवेंपु जो अवार्ड है इसको आपने इतना सुना नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा नाइनटीन नाइंटीज़ का ये अवार्ड है। Fine. Now whenever you see कोई भी लिटरेचर के ऊपर ये अवार्ड दिया जाता है, पाँच लाख का एक प्राइस है, you get a silver medal as well. That is what Kuvempu award is all about, याद रखिएगा। सो, आपको बस इतना याद रखना है कि कभी भी हम लोग जब भी इन छोटे छोटे पॉइंट्स को समझते हैं तो आई थिंक हमारा ओवरऑल एक आइडिया यही होना चाहिए दैट किस प्रकार से हम लोग चीज़ों को ज़्यादा देर तक रिटेन करें। सो, उसको एक ही तरीका है करने का, you make your own notes. The moment you make your own notes it is surely going to be of much benefit for you. आप आराम से उसको कर पाएंगे, इतना मैं आपको श्योरिटी से बता सकता हूँ। नोट्स बनाना आप स्टार्ट करिए। चलिए अब मैं बात करता हूँ एक महान व्यक्ति की जिनका नाम है P Sainath. P Sainath is awarded 2021 Japan's Fukuoka grand prize. Fukuoka grand prize आपको पता होगा। पहली बात तो साईनाथ साहब क्या है, एक जर्नलिस्ट है। तो फुकुओका जो बेसिकली हम लोग बात करते हैं, ये जो फुकुओका प्राइज है ये उसी के लिए उनको दिया गया है, ये बात याद रखिएगा। It's a very very big thing जो कि यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। नोटेड जर्नलिस्ट है आई थिंक पी साईनाथ, आपने इनका नाम जरूर सुना होगा कहीं ना कहीं, इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। एवरीवन, नाउ कभी भी हम लोग जब बात करते हैं फुकुओका की, आपको शायद इसके बारे में पता होगा कि Fukuoka prize is awarded ultimately for outstanding work in preserving environment. जो भी होता है उसके रिलेटेड आपने जर्नलिज्म के थ्रू कुछ किया हो या वैसे कुछ किया हो तो आपको ये अवार्ड मिल जाता है। I think you are able to understand that everyone. तो ये जो भी आइडियाज़ हैं, थोड़े बहुत भी जो आइडियाज़ आपको मिल रहे हैं, you have to understand them properly and I think you can all do it nicely in a long term. मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ कि जो हम शाम को करेंगे आठ बजे का क्विज, उसके अंदर आप बहुत सारी नई चीज़ें भी सीखोगे। So make sure you don't miss out on that, उसको मिस मत करिएगा, उसमें बहुत सारी नई चीज़ें आप सीखोगे। जैसे इंडियाज रैंक इज नाइन्थ, मतलब टॉप टेन में है in global agriculture exporter report of WTO. तो जो डब्ल्यूटीओ की रिपोर्ट है उसके अंदर एक बहुत बेहतरीन इंडिया ने रैंक लिया है, तो आई थिंक ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और आपको एक चीज़ तो पता ही होगी कि टॉप कंट्रीज़ की हम लोग जब आते हैं, जैसे यूरोप इसमें बहुत अच्छा करता है, यूरोपियन यूनियन ने किया, यूएस है, ब्राजील है, उसके बाद इंडिया है। सो इंडिविजुअल कंट्री के हिसाब से इंडिया इज डूइंग वेल। जब भी हम लोग एग्रीकल्चर की बात करते हैं, एग्रीकल्चर वैसे भी एक्सपोर्ट करना बड़ी बात इसलिए है क्योंकि you need to have a surplus. अगर आपके पास सरप्लस है तभी आप एक्सपोर्ट करोगे, नहीं तो आप एक्सपोर्ट ही नहीं कर पाओगे। This is something which you have to keep in your mind. समझ आया इतना? सो, सब लोग आप अगर नोट्स प्रॉपरली बना लो then nothing is stop you from securing good marks, क्योंकि जब भी ऑब्जेक्टिव पेपर आता है तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए मैटर करती हैं, ऐसा मुझे लगता है। Is that fine? चलिए, I am glad that you are all taking this session very seriously. आप इन सभी सेशंस को बहुत ही सीरियसली ले रहे हो, ये बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो try to focus on this thing only कि आप इसी सीरियसनेस के साथ अपनी जो तैयारी है उसको आगे लेकर चले। India rank tenth in global cyber security index 2020, आपको पता होगा ये। तो जब भी साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स की भी बात आती है, बहुत बड़ी बात है, and I think you understand this particular point. Now the point over here is कि हम लोग बात करते हैं जैसे यूएस है, यूके, सऊदीया, एस्टोनिया, इंडिया, इस तरीके से हम लोग इस चीज़ को देखते हैं। Alright, now the point is कि भाई इसको कौन लॉन्च करता है ये भी हमारे लिए जानना ज़रूरी है। वो exactly is launching this one, कोई बता सकता है मुझे? इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, आईटीयू। तो आईटीयू जो है वो इसको क्या करता है, लॉन्च करता है। आई थिंक ये आपको सुना भी होगा आपने कभी ना कभी, और मैंने आपको वैसे बता भी दिया कि आईटीयू इसको लेकर आता है। लीगल मेजर्स, टेक्निकल मेजर्स, ये सारी चीज़ों को देखते हैं, उसके बाद ही इसके ऊपर प्रॉपरली फैसला लिया जाता है। क्लियर? सो आई थिंक आपको मैंने बहुत सारे जो करंट अफेयर्स के सेशन और भी लिए हैं उनमें काफ़ी सारी चीज़ें मैंने करवाई हैं, and I honestly don't think कि ये इतना ज़्यादा मुश्किल है। कभी भी मतलब ये ज़्यादा मुश्किल नहीं होते पॉइंट्स को समझना। अभी एक मोहन बगान रत्ना अवार्ड होता है तो शिवाजी बनर्जी को मिला, आपको पता होगा फुटबॉल के अंदर ये बहुत बेहतरीन अवार्ड माना जाता है। तो एक क्लब है हमारा मोहन बगान, उसके थ्रू ये दिया जाता है, तो it is Mohun Bagan Ratna award. आपको शायद पता होगा इस अवार्ड के बारे में कि किस प्रकार से ये जो अवार्ड है ये जुलाई के महीने में दिया जाता है उन व्यक्तियों को जिन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से कुछ स्पोर्ट्स खेला, स्पेशली फुटबॉल के जो भी प्लेयर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा इसमें अवार्ड किया जाता है। देखिए कोई भी गेम है, why exactly are we supporting that particular thing? हम लोग तभी सपोर्ट करते हैं उस पर्टिकुलर चीज़ को, देखिए जब बहुत सारे लोग उसको टेकअप करना चाहें।
और वैसे भी उनको इंस्पिरेशन उसी चीज़ से मिलती है। तो I honestly think this thing कि स्पोर्ट्स के जो अवार्ड है वो मिलने ज़रूरी हैं सबको। क्लियर? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी प्राची, बिल्कुल हो रहे हैं। पुष्कर कुमार, पुष्कर सिंह धामी जो है, हमने देखा उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर। ना द पॉइंट इज कि पीके धामी जो है उनका नाम पहले से आ रहा था आगे, और जब इनको बनाया गया तो काफ़ी सारे जो लोग हैं उन्होंने इसको अप्रिशिएट भी किया। सो आई थिंक ये पॉइंट जो है हमें पता होना ज़रूरी है। उसी प्रकार से जो भारत के अटॉर्नी जनरल हैं उनका जो कार्यकाल है, जो उनका टेन्योर है वो बढ़ाया गया। तो हमने देखा एक साल के साथ उनको एक्सटेंशन मिली। You have to understand article 76 है उनका अटॉर्नी जनरल का, सरकार के एक वकील की तरह वो काम करते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के वकील हैं वो, जिनका नाम है हमारे श्री के के Venugopal. So you have to have this idea, this small small points आपको कहीं ना कहीं पता होने चाहिए, and I am sure you are able to understand it properly. जैसे जुलाई के महीने में आपको पता होगा 29 जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे होता है, पता है आपको? टाइगर्स के बारे में हम लोग कभी भी देखते हैं तो अवेयरनेस जो फैलाई जाती है वो इसी के साथ फैलाई जाती है। इंडिया में बहुत सारे टाइगर रिजर्व्स हैं, तो you should have this idea at least इसके बारे में। I think that would be perfect. Not only that, हम लोग बात करते हैं 28 जुलाई वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे हम लोग करते हैं ऑब्जर्व, सेलिब्रेट तो नहीं करूंगा। हेपेटाइटिस कांट वेट, ये हमने थीम रखी। देखिए हेपेटाइटिस किसको इंपैक्ट करती है? लीवर को। हेपेटाइटिस एक ऐसी बीमारी जो जान भी ले सकती है, तो we have to be very much smart इस चीज़ को देखने के लिए, इस चीज़ को समझने के लिए हमें बहुत प्रॉपर तरीके से अपने आप को ग्रो करवाना है, हमें बहुत प्रॉपर तरीके से चीज़ों को समझ समझ के आगे बढ़ना है। तो ये मैं समझना चाहता हूँ इस चीज़ को प्रॉपरली। आगे हम लोग बात करते हैं, जैसे अलग अलग चीज़ों की मैं बात करना चाहता हूँ आपके साथ। For example we talk about Nelson Mandela international day, July 18 को जो उनका बर्थडे है वो हम लोग मनाते हैं। तो ये क्वेश्चन कई बार डायरेक्ट आ सकते हैं। Now you need to know that कभी भी अगर ये क्वेश्चन आते हैं तो ये गेस वर्क से करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए we have to have this idea. 17 जुलाई को जैसे world day for international justice होता है, क्लियर। हमेशा इंटरनेशनल जस्टिस को ऑब्जर्व किया जाता है इस दिन। अभी जैसे इस बार एक थीम थी, इसकी थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। For example the theme was a call for social justice in the digital economy, that was a lovely theme. तो आपको इसके बारे में भी एक आइडिया होना चाहिए। बाकी 1 जुलाई को बहुत इंपॉर्टेंट डे हम लोग मनाते हैं, that is national doctors day. कोई मुझे बता सकता है किसके बर्थडे वाले दिन मनाते हैं हम लोग 1 जुलाई को डॉक्टर्स डे हम लोग मनाते हैं? किसके बर्थडे वाले दिन मनाते हैं? डॉक्टर बीसी रॉय, विधान चंद्र रॉय जो सीएम भी रह चुके हैं वेस्ट बंगाल के। He was born and died on the same date. 1882 को वो बॉर्न हुए थे, 1962 को ही डाइड, बट डेट सेम है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। बेसिकली जब डेट सेम है तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बन जाती है, we have to acknowledge this point. So मेरा देखो यहाँ पे मानना सिर्फ और सिर्फ इतना ही है कि हमें बहुत स्मार्टली इन सभी चीज़ों को माइंड में रखना है, and I am sure you can easily do that.
ठीक है, बीसी रॉय, बिधान चंद्र रॉय की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। जिसने अभी तक इस सेशन को शेयर नहीं किया, इस सेशन को शेयर कर दीजिए, जिससे लाइक नहीं किया इसको लाइक कर दीजिए, और make sure you know one thing that at 8 PM we are going to have a quiz. Alright, 8 बजे हमारा क्या है, क्विज है ऐप के ऊपर, BYJU'S Exam Prep के ऐप के ऊपर। बिमल जलान थे RBI governor. The India story एक बुक लिखी इन्होंने, बिमल जलान साहब ने, इन्होंने लिखी किताब the India story. I think you are knowing about this particular point. एक बहुत ही बेहतरीन किताब है ये, छोटी मोटी किताब नहीं है, बहुत ही बेहतरीन किताब है। चलिए अब मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बताना चाहूँगा। मतलब मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुआ इनसे। इनका नाम है Bhagirathi Amma, this lady. So Kerala's oldest learner Bhagirathi Amma passed away you know at the age of 107, 107 साल की उम्र में। इन्होंने 105 साल की उम्र में तो आपको पता होगा लिटरेसी मिशन एग्जामिनेशन पास किया था और इनको नारी शक्ति पुरस्कार भी दिया गया था। तो कितनी बड़ी बात है कि 107 साल तक आप जी सकते हैं। तो अगर आपका लाइफस्टाइल अच्छा है, अगर जीने, जीने की एक जज्बा है जीने का, तो I think आप इजीली उसको ले सकते हैं। ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। रिसेंटली एक व्यक्ति बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे, उनका नाम है दानिश सिद्दीकी। पुलित्जर प्राइज़ मिल चुका था इनको, बहुत बड़े जर्नलिस्ट थे दानिश सिद्दीकी। अफगानिस्तान में जो तालिबान का क्राइसिस चल रहा है उसमें ये मारे गए, आपने देखा होगा काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ में भी रहे थे। और क्योंकि अभी अफगानिस्तान में वो कवर करने गए थे तो वहीं पे इनकी मृत्यु हो गई। तो I think you are able to understand this particular point. समझ आ गया इतना कि नहीं? बिल्कुल, मैं दानिश सिद्दीकी की बात कर रहा हूँ। जुलाई की बात है, ये डिसाइड हो गया कि 2032 का ओलंपिक्स कहाँ पे होगा, ब्रिस्बेन में। Now you have to know one thing कि अभी क्या है, 2024 का पेरिस, 2028 का लॉस एंजलिस यूएसए और 2032 का ब्रिस्बेन। तो what about 2036? अभी we are yet to decide that. तो देखो हो सकता है, मतलब now I am not sure about it, but is a chance कि ये इंडिया में हो जाए। ये डिसाइड हो सकता है कि इंडिया में करे, but we are yet to see कि कैसे होगा, क्या होगा। लेकिन इतना ज़रूर याद रखना कि बिडिंग के अंदर इसको वो मिल चुकी है बिड, ब्रिस्बेन का फाइनल हो चुका है। So I think it's a very big thing. ठीक है जी, चलो। WAKO, India kick boxing federation get government recognition as national sports federation. याद रखिएगा वैको बहुत एक बड़ी बॉडी है ये, कहीं ना कहीं देखते हैं तो इसको बहुत बड़ी एक रिकॉग्निशन मिल चुकी है। तो I think ये पता, बड़ी बात है कि किक बॉक्सिंग जो है वो एक ऐसा स्पोर्ट्स बन रहा है धीरे धीरे जिसको काफ़ी सारे यूथ पसंद भी कर रहे हैं और काफ़ी सारे यूथ इसको फॉलो भी करना चाहते हैं। So I think you are understanding this particular thing.
Fine. Now a very important thing is, जो चीज़ें आप दुबई वगैरह में देखते थे वो अब यहाँ पे भी देखने को मिल रही हैं। स्पेशली बेंगलुरु की जब मैं बात करता हूँ, वहाँ पे आपको पता होगा एक एक्वेरियम बना है, फिश एक्वेरियम है, लेकिन वो ऐसा एक्वेरियम है कि आप जैसे उसके थ्रू मूव कर सकते हैं, वो एक बहुत बड़ी बात है। फाइन, तो आप नीचे से ऐसे चल के जाएंगे और उसके थ्रू मूव करेंगे, और वो भी रेलवे स्टेशन पे, तो लोग स्पेशली जा रहे हैं वहाँ पे इस चीज़ को देखने के लिए। मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ, have a look at this, can you see that. तो यहाँ पे अगर मैं खड़ा हूँ तो ऐसे लग रहा है कि मैं उसके एकदम बीच में खड़ा हूँ, ये आपको पता चल रहा होगा। नाउ द पॉइंट इज कि कहाँ पर है, it's in Bengaluru, it's basically in Bengaluru. तो ये क्वेश्चन आ सकता है आपको कि first movable fresh water tunnel aquarium कहाँ पे है इंडिया का, दैट्स इन बेंगलुरु। और वहाँ पे उसको और अट्रैक्टिव बनाने का एक बहुत बड़ा प्रयास किया जा रहा है, जिसकी एक मुहिम का ये बहुत बड़ा एक पार्ट है, and I am sure you are acknowledging this particular thing. तो देखो फिर से वही बात है कि मतलब जितने भी पॉइंट्स हैं, छोटे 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 पॉइंट्स हैं, we have to understand these properly. जैसे बोल्ड मिशन की बात आती है, प्रोजेक्ट बोल्ड, गोल्ड नहीं बोल्ड, ये बहुत ज़्यादा एक बार बात चल रही है, तो इसके बारे में चर्चा करनी चाहूँगा कि KVIC Khadi village industry commission का प्रोजेक्ट बोल्ड है। बोल्ड क्या है? बोल्ड मतलब bamboo oasis on land in drought. ये तो बहुत ही बेहतरीन चीज़ है, इसको आपको पता होगा उदयपुर राजस्थान जो है वहां पे लॉन्च किया गया, निचला मांडवा एक ट्राइबल विलेज है। अब देखिए बोल्ड पूरा का पूरा जो प्लान है उसका मतलब जो है वो बहुत बड़ी चीज़ है, ये मैं आपको पहले बता दूं, क्योंकि डेजर्टिफिकेशन को हम लोग रोकना चाहते हैं और इसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं एनवायरनमेंट के लिए भी, इतना मैं आपको पहले बता देता हूँ। We have to have this idea कि इसके बेनिफिट्स हमें बहुत ज़्यादा मिलने वाले हैं। मैं आपको पहले बता दूं, 5000 जो एक छोटी छोटी सेपलिंग्स होंगी बैम्बू स्पीशी की, वो लगाई जाएंगी अलग अलग बैम्बू स्पीशी की। और बात यहाँ पे ये है कि इससे क्या होगा, डेजर्टिफिकेशन रुकेगा, इससे बहुत ज़्यादा एक बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि बैम्बूज जो होते हैं वो लैंड डिग्रेडेशन को रोकते हैं। आप कभी नोट करना, अगर बैम्बूज हम लोग लगा दें तो जो सैंड है उधर से जो आ रही है सैंड वो रुक जाएगी, और डेजर्टिफिकेशन जो फैल रही है वो रुक जाएगी, तो सॉइल इरोजन भी रुकेगी, इनफर्टिलिटी भी कम होगी। ये बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। I am sure you are able to understand this point. Anyways, Indian army के मेमोरियल बना इटली में, ये भी एक बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी चीज़, तो आपको ये बात पता होगी कि हमने कई बार वर्ल्ड वॉर्स के अंदर पार्ट लिया, तो यूरोप के साथ तो हमारा खास एक रिलेशन है ही है, उसमें तो कोई शक नहीं है। सो आपको ये छोटी सी जो चीज़ है ये पता होनी ज़रूरी है। These points basically you have to be knowing comprehensively, completely, and I am sure आपको अभी एक आइडिया तो मिल ही गया होगा इन चीज़ों को लेकर। Everybody has got this basic idea on all these points.
तो मैंने देखिए जितना भी आपको करंट अफेयर बताया है ये तो है ही है, लेकिन इसके अलावा we have got a lot of important current affairs जो कि मैं क्विज के माध्यम से आपको करवाना चाहता हूं। So through the means of the quiz I will make sure that we are completing that particular thing. आप ध्यान से देखिए, तारा आपको मिलेगा। जिसने अभी तक शेयर नहीं किया इसको शेयर कर दीजिए, जिसने अभी तक लाइक नहीं किया make sure like this session right now. Now I would like to tell you one thing, you know we had a conversation with Akshat Singh. He had decent 195 marks out of 300 in AFCAT 2 2021. So he said that various classes which we connect, conducted, they were very beneficial for him to clear all the concepts properly. तो आपको इतना मैं बता देता हूँ, like 1000 plus of our students have cleared AFCAT and I'm sure many of you are among them, और आप आगे कर लेंगे क्लियर अगर आपका क्लियर नहीं हुआ है। So we have got this online classroom program for various durations, and अभी recently we are launching a lot of batches. For example, this SSB interview master course which is launching tomorrow. एक CDS का 8 तारीख को बैच जो है वो आ रहा है, it's a crash course. Shaurya batch basically for CAPF is coming on 6th of October. On 8th we are having OTA special, and we have seen so many students clearing AFCAT examination, and I'm sure you can be one of them, be it CAPF or be it CDS, कोई भी एग्जाम क्यों ना हो, आप लोग ज़रूर से ज़रूर उसको क्लियर करोगे, ऐसा मैं मानता हूँ। और फिर से मैं आप सबको गांधी जयंती की बधाई देना चाहता हूँ, and I would like to invite you all to a quiz session at 8 PM on BYJU'S Exam Prep की app. So make sure you are all there. BYJU'S Exam Prep की ऐप के ऊपर आप आके उसको ज्वाइन ज़रूर करिएगा 8 बजे, जहाँ पे हम बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस करने वाले हैं, बहुत मज़ा आने वाला है। तब तक के लिए थैंक यू सो वेरी मच।